नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. लोकतंत्र के लिए विपक्ष का होना बहुत मजबूत है, लेकिन जिस तरीके से जिस तरीके से देश में कांग्रेस का दायरा लगातार सिमटता जा रहा है, ये लोकतंत्र के लिए कहीं ना कहीं घातक है। हम आपको बता दें कि कांग्रेस लगातार देश भर में कमज़ोर हो रही है और हालिया उदाहरण अगर दें पुडुचेरी में, जहां इस वक्त कांग्रेस गठबंधन की सरकार है, वहां पर हालिया दिनों में चार विधायकों ने जो है इस्तीफा दिया है और कल ही जो है दो विधायकों ने इस्तीफा दिया है। हम बता दें कि पुडुचेरी विधानसभा में जो है कुल चौंतीस सदस्य हैं, जिनमें से सात रिक्तियां हैं, यानी बाईस सदस्य वहां पे अभी हैं, जिसमें से अब कांग्रेस गठबंधन के पास मात्र जो है ग्यारह विधायकों का समर्थन प्राप्त है। वहीं अगर हम बीजेपी गठबंधन की बात करें तो उनके पास चौदह के आसपास विधायक हैं। तो इस तरीके से अगर आज फ्लोर टेस्ट होना है तो जिस तरीके से कांग्रेस के चार विधायकों ने, कांग्रेस गठबंधन के चार विधायकों ने इस्तीफा दिया है, तो वहाँ ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस की सरकार जानी जो है अब तय लग रही है। हम बता दें कि कांग्रेस के बारे में सिर्फ पुडुचेरी नहीं, अगर Bihar की बात भी करें तो यहाँ जिस तरीके से लगातार कांग्रेस कार्यालय हो पटना का या कई अन्य जगह हो, जिस तरीके से कांग्रेस नेताओं के मतभेद सामने आ जा रहे हैं, जिस तरीके से कार्यकर्ताओं के बीच एकदम पैजार होता हुआ दिख जाता है, जिससे दिखता है कि कांग्रेस के अंदर कहीं ना कहीं अब जो एकता है वो टूटता हुआ दिख रहा है और इसकी वजह सबसे बड़ी है केंद्रीय आलाकमान का कमज़ोर होना। हमने आपको खबर भी ब्रेक किया था कि Bihar में भी किस तरीके से कांग्रेस कार्यकर्ताओं में, नेताओं में आपसी विवाद जो हैं वो कई जगह स्पष्ट रूप से नज़र आते जा रहे हैं। और ये सिर्फ एक जगह की घटना नहीं है, एक घटनाक्रम है, एक सिलसिलेवार ढंग से अगर आप देखें तो कई ऐसे वीडियोज़ आपको सोशल मीडिया पे मिल जाएंगे जहां कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं के बीच में जो है, जो मतभेद हैं वो सामने नजर आ रहे हैं। हमारे संपादक नमन मिश्रा ने आपको बताया था कि इस तरीके से कांग्रेस को तोड़ना सबसे आसान है, जेडीयू की नज़र है। तमाम विधायकों, पार्टी के विधायकों के बारे में आपने सुना होगा कि वो लेफ्ट के नेता कन्हैया कुमार से मिलते हैं, एआईएम के विधायकों से मिलते हैं, राजकुमार सिंह जो लोजपा के इकलौते विधायक हैं, लेकिन कांग्रेस के किसी विधायक से अभी तक इस तरह की बातें सामने नहीं आई हैं, क्योंकि कांग्रेस के पूर्व नेता अशोक चौधरी रहे हैं और नीतीश कुमार से उनकी काफ़ी घनिष्ठता है और उनकी सबसे बड़ी भूमिका है विधायकों को तोड़ने में। तो कहा जा रहा है कि अशोक चौधरी के संपर्क में बारह से पंद्रह कांग्रेस के विधायक हैं और जिस तरीके से कांग्रेस के मतभेद सामने आ रहे हैं, आपसी फूट सामने आ रही है, कांग्रेस का जो Bihar में अपना कुनबा बचाना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो जब पूरे देश में कांग्रेस का दायरा सिमटता जा रहा है, पुदुचेरी में चार विधायकों का कांग्रेस गठबंधन का इस्तीफा देना और अब आज जो फ्लोर टेस्ट होना है, अगर पुदुचेरी से कांग्रेस गठबंधन की सरकार गिरती है तो ये कांग्रेस के लिए साथ ही साथ पूरे देश के लिए घातक होगा, क्योंकि पार्टियां कोई भी रहे विपक्ष रहना बहुत मजबूत है, लेकिन जो है पुडुचेरी में कांग्रेस के चार गठबंधन के चार विधायकों ने इस्तीफा दे दिया है। तो आगे क्या, क्या कुछ होता है हम आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे, आप देखते रहें Bharat Live. बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।